सीडियल परिनीती की बात करएं तो शो में आप सभी को मालूम है कि यहाँ पर नीती के सामने यह बात तो आ चुकी है कि संजु को नहीं बल्कि उसे मारने की पूरी प्लानिंग की गई थी और उसी को बचाने के चक्कर में संजु आज इस स्थिती में पहुँच गया है संजु की स्थिती काफी गंभीर बताई जा रही है यहाँ परिनीत को आकर मॉंटी ने बता दिया है चंद्रिका को भी ये बात बताई गई है कि भाई कैसे उसकी जान लेने की कोशिस की गई थी लेकिन परिनीत को इससे कोई फर्क नहीं पढ़ रहा वो कह रही है कि पहले हम संजु को देखेंगे उसके बाद मैं पता लगाओंगी कि आखिर वो कौन इंसान है जो मेरी जान लेना चाहता है वर अब आपको बताते चले कि शो में आप देखने वाले हैं कि कैसे अब संजु की स्थिती गंभीर होनी की वाज़ से सारे लोग हॉस्पिटल में आ गए है 24 गंटे संजु के लिए काफी क्रिटिकल बता जा रहे हैं ऐसे में नीती के गंडे भी वहाँ आ चुके है और यहाँ पर आकर वो यह प्लानिंग कर रहे हैं कि कैसे परिनीत को यहाँ पर मार दिया जा इसी हॉस्पिटल में लेकिन आपको बताते चले कि यहाँ पर अब परिनीत जो है वो नीती की बाते सुन लेगी जिस तरीके से गंडे के साथ प्लानिंग कर रही है और जिस तरीके से उसे मारना चाहती है यह सब अब परिनीत जो है वो सुन लेगी और फिर इन दोनों का आमना सामना होगा दोनों की बीच की लड़ाई अब आमने सामने वाली होगी